हाय, मैं aloknigam brainpower से। मेरे पास पेरेंट्स आते हैं काउंसलिंग के लिए। उनकी सबसे बड़ी समस्या है कि आज वो ये कहते हैं कि बच्चे हमसे कोई बात शेयर ही नहीं करते हैं, हमारे पास बैठते नहीं हैं, हमें अपनी बातें बताते नहीं हैं, तो हमें समझ नहीं आता है कि हम क्या करें। ये समस्या उन पेरेंट्स के साथ ज़्यादा है जहाँ पर दोनों मदर और फादर दोनों ही जॉब करते हैं। उनके पास पैसा तो बहुत है बट टाइम नहीं है, और जब हम टाइम स्पेंड नहीं करते बच्चों के साथ में तो धीरे-धीरे वो कट ऑफ होने लगते हैं। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि जब हम चाहते हैं, एज ए पेरेंट हम चाहते हैं कि बच्चा हमें बातें बताए, तो वो हमसे कोई भी चीज़ें शेयर नहीं करता है। बच्चों की अपनी समस्याएँ होती हैं, अपने एंजॉयमेंट्स होते हैं, अपने अचीवमेंट्स होते हैं, जो वो हमेशा आपसे शेयर करना चाहते हैं। लेकिन जब आपके पास टाइम नहीं होता तो वो किससे शेयर करें। आज कभी हमारे पास टाइम होता भी है तो भी हम बच्चों से बात करते हैं उनके मार्क्स की, उनके रैंक की, कि स्कूल में उनके नंबर कैसे आ रहे हैं, इस बात की। इसके अलावा भी बहुत लाइफ में चीज़ें होती हैं, रैंक्स या मार्क्स सब कुछ नहीं होता। प्रॉब्लम यह है कि हम इवन स्कूल में भी जाते हैं तो भी जाके हम टीचर से यही बात करते हैं कि हमारा बच्चा कैसा परफॉर्म करना है टीचर में, स्कूल में, उसके नंबर कैसे आ रहे हैं, उसका रैंक कितना आ रहा है। कभी हम टीचर से ये नहीं पूछते कि हमारे बच्चे का बिहेवियर कैसा है वहाँ पे स्कूल में, उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, वो किन बच्चों के साथ उठता बैठता है, उन बच्चों के लिए के साथ में उन बच्चों की पर्सनैलिटी कैसी है। और ये इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो हमारे बच्चों के बिहेवियर को माउल्ड करती हैं। हम हमेशा बात करते हैं उनसे, मैं हमेशा ये एडवाइस करता हूँ कि आपको उनकी एक्स्ट्रा क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़, किन बच्चों के साथ बैठते हैं, उनके डिटेल्स सब आपके पास पता होने चाहिए, और उन बच्चों के पेरेंट्स के साथ भी आपको बैठना चाहिए। तो आपको ये पता लगेगा कि किन बच्चों का इम्पैक्ट हमारे बच्चे पर हो रहा है। बच्चा जब तक घर में होता है तब तक तो वो अपने पेरेंट्स से इन्फ्लुएंस होता है, और जैसे ही वो जाता है स्कूल में, फ्रेंड सर्कल से वो इन्फ्लुएंस होता है। जब हमें ये पता ही नहीं होगा कि वो कैसे फ्रेंड्स की बात में उसके साथ में बैठ रहा है, कैसी उसकी उनके फ्रेंड्स की आदतें हैं, तो हम कंट्रोल कैसे करेंगे। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन चीज़ों का हमें टाइमली पता चले, उसके बाद हम उसका करेक्शन, करेक्टिव एक्शन स्टार्ट करें।